Hello everyone, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel learn English story time में। सहज तरीके से इंग्लिश की कहानियों के माध्यम से अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करें। कहानी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल के बटन पर क्लिक करें ताकि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो आइए शुरू करते हैं आज की कहानी। और आज की हमारी कहानी है the green gold. The green, green यानी हरा, गोल्ड यानी सोना, हरा सोना। हरा सोना किसे कहा गया है, आइए इस कहानी के माध्यम से जानते हैं। निशा, निशा वाज थी, आ एक, पुअर दरिद्र या गरीब, गर्ल लड़की। निशा एक गरीब लड़की थी। शी वह, यूज टू, यूज टू यानी आदि होना, आदत होना या करती थी। याद रखिएगा यूज टू के बाद वर्ब वन का प्रयोग किया जाता है। आप यहाँ पर देख रहे हैं बेग लिखा हुआ है जिसका अर्थ होता है भिक्षा मांगना या भीख मांगना। फॉर लिए, फूड आहार, भोजन या खाना, एंड और अदर दूसरे या अन्य, थिंग्स चीजों। वह यानी निशा खाना और दूसरे चीजों के लिए भीख मांगा करती थी या भीख मांगने की आदी थी। वन एक, डे दिन, एक दिन, आ एक, लेडी औरत या महिला, गेव दी, हर उसे यानी निशा को, सम कुछ, सैपलिंग्स, सैपलिंग्स यानी छोटा पौधा को सैपलिंग्स कहा जाता है, एंड और सीड्स बीजों, ऑफ के, फ्लावर फूल, प्लांट्स पौधों। एक दिन एक औरत या महिला निशा को कुछ छोटे पौधे और फूलों के पौधों के बीज दी। इंस्टेड, इंस्टेड यानी बजाय या बदले, ऑफ के आर्म्स यानी भिक्षा, भिक्षा के बदले। एक दिन एक औरत निशा को भिक्षा के बदले कुछ छोटे पौधे और फूलों के पौधों के बीज दी। एंड और सेड बोली, प्लांट, प्लांट पौधों को भी कहा जाता है और प्लांट यानी पौधे लगाना। दीज ये या इन, सीड्स यानी बीजों, एंड और सैपलिंग्स यानी छोटे पौधों। और उस औरत ने निशा से कहा इन बीजों और छोटे पौधों को लगाओ। एंड और योर तुम्हारा, प्रॉब्लम समस्या, ऑफ की या के, बेगिंग भीख मांगना या भिक्षा मांगना, विल बी होगा, सॉल्व्ड यानी हल या समाधान। और उस औरत ने निशा से कहा इन पौधों को और इन बीजों को लगाओ और तुम्हारा भीख मांगने की समस्या का समाधान हो जाएगा। निशा निशा डिड थी नॉट नहीं अंडरस्टैंड यानी समझना एनीथिंग कुछ भी। निशा को कुछ भी समझ नहीं आया। बट लेकिन डिसाइडेड निर्णय ली या फैसला की टू डू करना एज जैसा द लेडी उस औरत या महिला हैड थी टोल्ड बोली। और निशा ने उस औरत ने जैसा कहा था वैसा ही करने का फैसला किया। शी वह प्लांटेड लगाई द सीड्स यानी बीजों एंड और द सैपलिंग्स छोटे पौधों। निशा ने बीजों और छोटे पौधों को लगाया। बाय द साइड ऑफ़ यानी किनारे या पास हर उसके स्मॉल छोटा या छोटे हट यानी कुटिया या झोपड़ी। निशा ने उन बीजों और छोटे पौधों को उसकी छोटी सी कुटिया के किनारे या पास लगाया। शी वह वाटर्ड याद रखिएगा वाटर मतलब पानी भी होता है और पौधों को पानी देने को भी वाटर कहा जाता है। वाटर्ड यानी पानी देती देम उन्हें यानी कि बीजों और पौधों को एवरी डे यानी हर दिन या प्रत्येक दिन। और निशा उन पौधों या बीजों को प्रत्येक दिन पानी देती थी। आ फ्यू यानी कुछ वीक्स यानी हफ्तों या सप्ताहों लेटर बाद में कुछ हफ्तों बाद प्लेंटी ऑफ़ यानी बहुतायात या बहुत सारे फ्लावर्स फूल ब्लूम्ड फूल खिलना को ब्लूम कहा जाता है। ब्लूम्ड यानी फूल खिले अराउंड चारों ओर या आसपास हर उसके हट कुटिया या झोपड़ी। और कुछ हफ्तों बाद उसके कुटिया के चारों ओर या चारों तरफ़ बहुतायात या बहुत सारे फूल खिले। वन एक डे दिन, एक दिन आ एक वुमेन औरत या महिला केम आई टू बाय खरीदने आ ए फ्लावर फूल। और एक दिन एक महिला एक फूल खरीदने आई विच जिसे निशा निशा हैड थी ग्रोन उगाई और जिसे निशा ने उगाया था। तो एक दिन एक महिला एक फूल खरीदने आई जिसे निशा ने उगाया था। सिंस देन तब से निशा निशा यूज़ टू करती थी प्लक तोड़ना फ्लावर्स फूल। तब से निशा फूल तोड़ती एंड और सोल्ड बेचती देम उन्हें यानी फूलों को डोर टू डोर यानी दरवाजे दरवाजे या फिर घर घर। और निशा फूलों को तोड़ती और घर घर जाके बेचती थी।
नाउ अब शी वह वॉज़ थी नॉट नहीं आ एक बेगर भिखारी या भिखारन। अब वह यानी निशा एक भिखारी नहीं थी। शी वह वॉज़ थी अर्निंग अर्निंग यानी रोज़गार करना, कमाई करना या आय करना। हर उसका लिविंग लिविंग यानी जीविका या जीवन यापन वेल अच्छे से। वह यानी निशा अच्छे से उसका जीवन यापन कर रही थी। सून शीघ्र ही मैनी कई पीपल लोग बिकेम हुए रेगुलर नियमित बायर्स खरीदार या ग्राहक ऑफ़ के हर उसके फ्लावर्स फूल। और कई लोग उसके फूलों के नियमित ग्राहक हुए या बन गए। शी वह सेव्ड जमा की या बचाई एनफ काफ़ी मनी धन। वह यानी निशा काफ़ी धन बचाई या जमा की एंड और ओपेंड खोली आ एक स्मॉल छोटा फ्लावर फूल शॉप दुकान इन में द मार्केट यानी बाज़ार। उसके बाद निशा ने एक छोटा सा फूलों का दुकान बाज़ार में खोला। आपको बता दें कि फूल बेचने वाले, फूलों का अध्ययन करने वाले, फूलों की खेती करने वाले या फूलों के विशेषज्ञों को फ्लोरिस्ट कहा जाता है। नाउ अब मैनी कई पीपल लोग यूज़ टू करते थे कम आना टू बाय खरीदने फ्लावर्स फूल फ्रॉम से हर उसके। अब कई लोग उससे फूल खरीदने आते थे या आ, आया करते थे। निशा निशा थैंक्ड धन्यवाद दी। द लेडी उस औरत को हु जिसने या जिन्होंने हैड थी लेड लेड यानी नेतृत्व करना, रास्ता दिखाना या मार्गदर्शन करना। हर उसे टू गेट पाना The Green Gold यानी हरा सोना। निशा ने उस औरत को धन्यवाद दिया जिन्होंने या जिसने उसे हरा सोना प्राप्त करने के लिए मार्गदर्शन किया या रास्ता दिखाया। उस औरत ने न सिर्फ़ हरे पौधे लगाने के लिए निशा को प्रेरित किया, बल्कि निशा को एक भिखारन के जीवन से एक सम्मान की ज़िंदगी जीने का रास्ता भी दिखाया। सच में निशा के लिए ये पौधे हरा सोना ही है जिसने उसकी ज़िंदगी बदल दी। आज की कहानी आपको कैसी लगी जरूर बताइएगा। अब आज का सवाल, इस कहानी में ग्रीन गोल्ड किसे कहा गया है? सवाल का जवाब जरूर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। कहानी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएँ। कहानी को अपने जानकारों को भी शेयर अवश्य करें और कमेंट करें। Thanks for watching.